हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में भारत में ऊर्जा परिदृश्य के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। भारत में ऊर्जा परिदृश्य किसी भी देश के विकास में विद्युत की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। भारत में यह तीव्र गति के साथ विकास की ओर अग्रसर है। विश्व में विद्युत का उत्पादन एवं उपभोग करने वाले देशों में चीन प्रथम स्थान पर है। विद्युत का उत्पादन एवं उपभोग करने वाले देशों में भारत का विश्व में तीसरा स्थान है। जुलाई 2019 तक देश में विद्युत की कुल संस्थापित क्षमता तीन छह शून्य चार पाँच छह मेगावाट थी, जिसमें विभिन्न उत्पादन क्षेत्रों का योगदान इस प्रकार है। तापीय विद्युत तिरसठ दशमलव दो परसेंट, जल विद्युत बारह दशमलव छह परसेंट, परमाणु विद्युत एक दशमलव नौ परसेंट, नवीकरणीय ऊर्जा बाईस दशमलव शून्य परसेंट। भारत में सर्वप्रथम विद्युत की आपूर्ति एक हजार आठ सौ सत्तानवे में दार्जिलिंग में की गई थी। ऊर्जा ग्रिड वह क्षेत्र होता है जहां विद्युत का उत्पादन, प्रबंधन और पारेषण एक ही स्थान पर किया जाता है। वर्तमान में भारत में पांच ऊर्जा ग्रिडों की स्थापना की गई है। आई उत्तर भारत ग्रिड, टू दक्षिण भारत ग्रिड, थ्री पूर्वी भारत ग्रिड, फोर पश्चिमी भारत ग्रिड, वी पूर्वोत्तर भारत ग्रिड। भारत में विद्युत खपत की दृष्टि से सबसे बड़ा क्षेत्र उद्योग है। इसके पश्चात क्रमश घरेलू एवं कृषि क्षेत्रों में विद्युत की खपत होती है। देश में लगभग 41 परसेंट विद्युत की खपत उद्योग धंधों में, 24 परसेंट विद्युत की खपत घरेलू क्षेत्रों में तथा 17 परसेंट विद्युत की खपत कृषि क्षेत्रों में किया जाता है। भारत में सर्वाधिक विद्युत की संस्थापित क्षमता वाला राज्य महाराष्ट्र है। इसके साथ ही भारत में सर्वाधिक विद्युत का उत्पादन करने वाला राज्य भी महाराष्ट्र ही है। भारत में महाराष्ट्र राज्य का तापीय विद्युत उत्पादन में प्रथम स्थान है। देश में कुल विद्युत संस्थापित क्षमता में तापीय विद्युत का योगदान लगभग तिरसठ डॉट दो परसेंट है। भारत में सर्वाधिक जल विद्युत की संस्थापित क्षमता वाला राज्य आंध्र प्रदेश है, जबकि सर्वाधिक जल विद्युत उत्पादन हिमाचल प्रदेश में होता है।
देश में सर्वाधिक सौर ऊर्जा का उत्पादन करने वाला राज्य आंध्र प्रदेश है, जबकि सौर ऊर्जा उत्पादन की सर्वाधिक क्षमता वाला राज्य राजस्थान है। यद्यपि कि अभी राजस्थान राज्य में सौर ऊर्जा का उत्पादन नहीं किया जा रहा है, किंतु राजस्थान में इसकी संभावना अधिक है। पिछले अध्याय में बताया जा चुका है कि राजस्थान की भौगोलिक स्थिति के कारण वहाँ या तो मानसून पहुँच नहीं पाता है और यदि पहुँचता भी है तो इससे लगभग नहीं के बराबर वर्षा होती है, जिससे राजस्थान में वर्षभर सूर्य की किरणें चमकती रहती हैं। यही कारण है कि राजस्थान राज्य में सौर ऊर्जा उत्पादन की संभावना अधिक है। देश में सर्वाधिक पवन ऊर्जा उत्पादन करने वाला राज्य तमिलनाडु है। भारत में सर्वाधिक परमाणु ऊर्जा की संस्थापित क्षमता वाला राज्य तमिलनाडु है। भारत में शत प्रतिशत ग्रामीण विद्युतीकरण वाला राज्य हरियाणा राज्य है, जबकि देश में संख्या के आधार पर सर्वाधिक ग्रामीण विद्युतीकरण वाला राज्य उत्तर प्रदेश है। भारत में विद्युत की सर्वाधिक मांग और आपूर्ति वाला राज्य महाराष्ट्र है। विद्युत की दर, रेट को मेगावाट, किलोवाट एवं वाट में दर्शाया जाता है। एक मेगावाट इज इक्वल टू एक हजार किलोवाट, एक किलोवाट इज इक्वल टू एक हजार वाट। विद्युत की खपत को किलोवाट घंटा में दर्शाया जाता है। एक किलोवाट घंटा विद्युत की खपत एक यूनिट विद्युत की खपत के बराबर होता है। उदाहरण के लिए 100 वाट के 10 बल्ब को एक घंटे तक जलाने पर कुल विद्युत की खपत 1000 वाट होती है। इस प्रकार एक घंटे में उपयोग किए गए 1000 वाट विद्युत की खपत का मान एक यूनिट के बराबर होता है। नोट उपरोक्त विषय में प्रस्तुत आंकड़े वर्ष 2020 में वास्तविक आंकड़ों पर आधारित हैं, इसलिए विश्वसनीय हैं।